स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे CLF पदाधिकारी इनके बारे में। जैसा कि कई दीदी पूछती हैं कि क्या CLF पदाधिकारी को कोई मानदेय मिलता है, क्योंकि CLF तो एक बड़ा संगठन होता है और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है फंड बड़ा आता है, पैसा अधिक आता है। देखिए दीदी, पूरी जानकारी आपको मिलेगी और बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, छोटी सी वीडियो है और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सभी समूह की दीदियों को यही जानकारी प्राप्त हो जाए। और साथ ही अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि समूह से, ग्राम संगठन से और CLF से रिलेटेड जो भी नई जानकारियां हैं वो आप तक पहुंचती रहे। देखिए दीदी, जिस तरह ग्राम संगठन में पांच दीदियां पदाधिकारी बनती हैं, उसी प्रकार से CLF में भी पांच दीदी पदाधिकारी बनती हैं, जिसमें अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उप सचिव होती हैं। और साथ ही आपको बता दें कि CLF जो है वो ग्राम संगठन का संगठित रूप होता है। जैसे कि सबसे पहले गांव में छोटे-छोटे समूह बन जाते हैं, फिर समूह को जोड़कर ग्राम संगठन बनता है और फिर ग्राम संगठन को जोड़कर CLF बनता है, जो कि, अ, जो है क्लस्टर लेवल फेडरेशन भी कहलाता है। तो CLF में ग्राम संगठन के पदाधिकारी जाते हैं मीटिंग में और ग्राम संगठन में समूह की दीदियां पदाधिकारी जो होती हैं वो जाती हैं मीटिंग में। समूह में तीन ही पदाधिकारी होते हैं। अब प्रश्न ये है कि क्या CLF के पदाधिकारी को कोई मानदेय मिलता है? तो देखिए, CLF के पदाधिकारी को कोई मानदेय नहीं मिलता है। लेकिन अब आपके मन में प्रश्न होगा तो जुड़ने का फायदा क्या है, बिना मानदेय के हम क्यों जुड़ें और क्यों काम करें? देखिए, आज की वीडियो में हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले, ध्यान से समझ लीजिए। देखिए, ये जो पदाधिकारी का जो ये पद है, जैसे समूह का पदाधिकारी हो, vo का पदाधिकारी हो, CLF का पदाधिकारी हो, पदाधिकारी एक नेता टाइप से आप हो गए। जिस प्रकार से नेता लोग होते हैं, गांव का जैसे प्रधान होते हैं, फिर जिला अध्यक्ष होते हैं, विधायक होते हैं, मंत्री होते हैं, सब होते नेता होते हैं, ठीक वैसे ही समूह में भी है ये। जो महिलाएं पदाधिकारी बनती हैं वे एक तरीके से समूह का नेतृत्व करती हैं, ग्राम संगठन का नेतृत्व करती हैं, नेता बनती हैं, खुलकर बात कह सकती हैं। क्योंकि जितनी भी समूह में दीदियां जुड़ी हैं सभी तो नहीं बोल सकती, सभी की इतनी हिम्मत नहीं होती है कि अपनी बात को जाकर के कहे। लेकिन जब कोई जागरूक, कोई सशक्त, कोई सक्रिय महिला जो कि नेता बने और वो जाकर अपनी बात को रखे, सब दीदियों के साथ खड़ी हो, तभी आप समूह या ग्राम संगठन या CLF जो भी है उसके फंड का सही उपयोग कर पाएंगे। और जब आप सशक्त होंगे, एकजुट होंगे, जब आप अपनी बात को रखेंगे, मेहनत करेंगे और अच्छे से समूह की मीटिंग करेंगे, समूह चलाएंगे, देखिएगा दीदी, यही समूह, यही ग्राम संगठन और यही CLF आगे चल के इतने ज़्यादा रोजगार, नौकरियाँ सब कुछ समूह की दीदियों को देंगे और मिलेगी। लेकिन आप लोग अभी परेशान हैं। जो लोग आज समूह छोड़ देंगे, ग्राम संगठन छोड़ देंगे, CLF छोड़ देंगी, वो दीदी आगे चलकर बहुत पछताएंगी और यही सोचेंगी कि उस समय आप लोगों ने जल्दबाजी न की होती तो आप लोग भी समूह में जुड़े होते। इसलिए पछतावा ना हो, इसलिए समूह में जुड़े रहिए, ग्राम संगठन में जुड़े रहिए और लगातार प्रयास करिए कि ये जो ग्राम संगठन है, जो CLF है, आखिर इसमें क्या क्या लाभ मिलता है, कैसे ये काम करते हैं, इनमें दीदी लोग जो पदाधिकारी बनी हैं वो क्या करेंगी, उप समितियां क्या होती हैं, क्या करेंगी, कितना फंड आता है, उसका क्या काम होता है, किसमें खर्च किया जाता है, सब जानकारी आप लोग जरूर से करिए। आप समूह में जुड़ी ही इसीलिए तो समूह की सारी जानकारी हर दीदी को होनी चाहिए। अब यहाँ पर हम आपको ये बता दें, पदाधिकारी जो है जब बनते हैं तो उन पे एक जिम्मेदारी होती है, ठीक। तो उनको मानदेय भले ही ना मिले लेकिन उनको हर जगह जाने का मौका मिलता है, हर मीटिंग में जाने का मौका मिलता है, बड़े-बड़े अधिकारी से मीटिंग करने का मौका मिलता है, वहाँ तक पहुँचने का मौका मिलता है, जिले पर, राज्य पर, हर जगह उनकी पहुँच बनती है। जब पहुँच बनती तो उनको बहुत सारी जानकारी मिलती है जिससे कि वो आगे बढ़ने में उनको मदद मिलेगी। और जब उनको जानकारी मिलती तब आके समूह या ग्राम संगठन में वो बताती भी हैं। अब आप खुद सोचिए, जो समूह की दीदी केवल सदस्य हैं उन्हें कुछ पता ही नहीं चल पाता है, किसी योजना के बारे में जानकारी नहीं मिल पाती, कुछ नहीं मिल पाती, तो वो सोचती हैं कि हमको तो कोई जानकारी नहीं मिल पा रही है। जबकि आपने देखा होगा समूह सखी है, वो बराबर ब्लॉक जाती है, उसको सारी जानकारी होती है। अगर सीआरपी की बात करें, बीआरपी की बात करें तो इन लोगों को भी सारी जानकारी होती है। तो जो कैडर के रूप में बनती हैं उन्हें काफ़ी कुछ जानकारी होती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि जो महिलाएं कैडर के पद पर नहीं नियुक्त हैं और केवल समूह में रोजगार वगैरह कर रही, कोई व्यवसाय कर रही, वो भी बहुत आगे निकल रही हैं, वो कैडर से कहीं ज़्यादा इनकम कर रही हैं और सरकार उनको महत्व भी दे रही है, क्योंकि सरकार ने जो फंड दिया था समूहों में कि आप कोई रोजगार करें, सरकार देखती है कि समूह की कौन दीदी रोजगार कर रही है, कितनी इनकम कर रही है, वो बहुत ज़्यादा मतलब सरकार उसको आगे लाती है और उसका जो नाम भी होता है, सम्मान भी दिया जाता है और उनकी इनकम भी आगे बढ़ती जाती है, धीरे धीरे उनकी प्रोग्रेस होती है, आगे से आगे बढ़ती हैं। तो दीदी जो CLF की पदाधिकारी हो या ग्राम संगठन की पदाधिकारी हो, अब प्रश्न ये है कि अगर मानदेय नहीं मिलता है तो क्या वो कोई नौकरी कर सकती हैं, कोई कैडर के पद पे काम कर सकती है? तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकती हैं, क्योंकि पदाधिकारी को कोई मानदेय तो मिलता नहीं है। तो बहुत सी ऐसी कैडर हैं जो ग्राम संगठन की अध्यक्ष हैं। हमारे यहाँ खुद ही ग्राम संगठन की अध्यक्ष दीदी हैं और वो F L C R P के पद पर भी काम करती हैं और हमारे यहाँ ग्राम संगठन की जो जो सचिव है वो मनरेगा मेट हैं। तो इस तरह से जो ग्राम संगठन की पदाधिकारी हैं वो भी किसी ना किसी कैडर के पद पे काम कर सकती हैं और जो CLF की पदाधिकारी हैं वो भी कैडर के पद पे काम कर सकती हैं। बहुत सी दीदी हैं CLF में अध्यक्ष हैं और वो सीआरपी भी हैं और बहुत सी दीदी CLF में कोषाध्यक्ष हैं, वो आईसीआरपी भी है या और भी पदों पर हैं। तो पदाधिकारी भी कैडर के पदों पर काम कर सकते हैं और कर रही हैं, क्योंकि वो मीटिंग में जाती रहती हैं, अधिकारियों से मिलती रहती हैं। कोई अगर पद आता है तो वो उसमें आवेदन करती हैं और उनको पहले मिल जाती है। इस प्रकार से जो CLF की पदाधिकारी हैं वो नौकरी या कैडर के पद पे काम कर सकती हैं। समूह में जुड़कर महिलाएं कहां से कहां पहुंच रही हैं, लोग उत्पाद महिलाएं बना रही हैं और बड़ी-बड़ी मार्केट से उन्हें जोड़ा जा रहा है, ई कॉमर्स कंपनियों से जोड़ा जा रहा है। महिलाएं बहुत आगे निकल रही हैं, जिन्होंने कभी घर की दहलीज नहीं लांघी, आज वो बड़े-बड़े व्यवसाय कर रही हैं और समूह में लाभ उठाया उन्होंने पैसे से, जो फंड मिला उससे अपना जीवन संवारा है, कुछ नया करके दिखाया है। क्योंकि अगर समूह में कुछ लाभ ना होता तो महिलाएं क्यों जुड़ती, और अगर समूह इतना अच्छे से न चल रहे हो तो सरकार इतना सारा पैसा समूहों में क्यों लगाती। आप सोचिए कितने समूह बने हैं और एक समूह को सी सी I F का एक लाख दस हज़ार रुपया मिलता है, तो सोचिए कि खाली C I F C I F देख लीजिए तो कितना समूहों को रुपया सरकार ने दिया है। भले ही ये पैसा वापस जाएगा, लेकिन अभी आपके समूह में पड़ा है ना, तो सरकार का पैसा आपके समूहों में पड़ा है, वो धीरे-धीरे पता नहीं कितने दिन में वापस जा पाएगा। इसलिए आप लोग अच्छे से कार्य करिए और प्रयास कीजिए कि कुछ न कुछ जो है नया किया जाए। समूह में जुड़े हैं तो आप भी अपना नाम जरूर से रोशन कीजिए और कुछ ऐसा कर दिखाइए जिससे कि सरकार भी कहे कि हाँ, ये दीदी ने बहुत अलग काम किया है और इन्होंने अपनी मेहनत से अपने आप को मजबूत किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।